हलो फ्रेंड्स वेलकम इन दा टैग यानि की टैक आटो ग्यान में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपका होस्ट हैरी तो दोस्तों बात करते हैं टाटा एल्टरोस की तो ये देश की पहली गाड़ी बन गई है जो की लाँच होने से पहले ही जिसका Global NCAP ने Crash Test कर दिया है तो सबसे पहले Congratulations to Tata उसकी वज़ा है ये उनकी दूसरी ऐसी गाड़ी है जिससे 5 स्टार रेटिंग मिली है और ये Country की भी ऐसी दूसरी गाड़ी है जिससे 5 स्टार रेटिंग मिली है पहली 5 स्टार रेटिंग मिली थी Tata की ही Nexon को अब Altros को कुछी दिनों में 22 जनवरी को Altros लाँच होने जा रही है तो मैं बात करूँगा इसकी थोड़ी से सेफटी के बारे में और थोड़ा सा comparison तो बनता ही है यार तो बात करूँ अगर मैं मारूती की कुछ गाड़ियों की जैसे की स्ट की बात करूँ ब्रैजा की बात करूँ तो उनको भी 5 स्टार रेटिंग नहीं मिली थी ग्लोबल एंड कैप में हालांकि उन दोनों गाड़ियों के टॉप वेरियंट्स यूज किये गए थे लेकिन यहाँ पे एल्ट्रोस का बेस वेरियंट ही यूज किया गया है लेकिन फिर भी यहाँ पे 5 स्टार रेटिंग मिली है जो की बंती भी है टाटा इससे डिजर्व करता है हलांकि अब इस टाइम पे बेस वेरियंट में ही काफी फीचर आने लगे हैं तो मैं अल्ट्रोस की ही बात करूँ तो यहाँ पे आपको डूल एरबैक्स मिल जाते हैं ABS मिलता है, EBD मिलता है, Speed Control आपको Speed Warning भी यहाँ पे मिल जाती है यहाँ पे आपको ISOFIX जो की अगर मैं Simple Language में बात करूँ तो यहाँ पे एक Baby Seat Attach करने की Facility भी है जो की काफी Luxury काडियों में मिलता था Option लेकिन यहाँ पे आपको Base Variant से ही मिल जाएगा तो आएए मैं Share करता हूँ कुछ Video Clips जो की Global NCAP की तरफ से हैं तो देखते हैं यह Crash Video Clips जी हाँ दोस्तो जो Global NCAP Rating है उसके Accordingly हम देखें तो यहाँ पे Altros को अगर Adult Safety के Accordingly देखें तो यह टेस्ट किया गया था 64 किलोमेटर पर आरकी स्पीड पे और Out of 17 यहाँ पे 16.13 जो Rating है जो Marks है वो मिले हैं जिसके Accordingly यह Rating 5 Star बनती है और यही अगर हम Child Safety की बात करें तो यहाँ पे Out of 49, 29 Marks मिले हैं Rating मिली है On Same Speed तो यह इसके Accordingly 3 Star की Rating बनती है तो इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा कि यह Rating 3 Star क्यों रही है तो यह कुछ Videos हैं, Clips हैं जो आपको यह Front Clip है जो की Front Strike के बारे में आपको बता रहा है यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि काफी ज़ादा नुकसान होगा है लेकिन यह Test, My Dear Friends किसी भी गाड़ी की Physical Structure को लेके नहीं किये जाते यह Actually on the basis of Injuries to the Passengers के basis पे किये जाते हैं तो यहाँ पे जो Adult Safety है, यहाँ पे Altros को मिलते हैं 5 Star यह दिख सकते हैं आप Side Impact भी टाटा माना जाता है अपने Shell की वज़ा से अपनी Strong Build Quality की वज़ा से यहाँ पे भी जो B Pillar है काफी Strong है और काफी अच्छी Protection प्रोवाइड कर रहा है लेकिन जो 3 Star रेटिंग हुई जो की Child Safety के बारे में उसके बारे में मैं आप से थोड़ी सी डिटेल में बात करूँगा जी हाँ दोस्तों तो आपने इन वीडियो क्लिप्स में देखा की कैसे Altros को Crash Test किया जा रहा है तो यहाँ पे मैं आपको दो सिंपल से पॉइंट बदातेता हूँ जो 5 Star रेटिंग मिली है वो तो बढ़िया है लेकिन 3 Star रेटिंग की यहाँ पे किसी ने भी बात नहीं करी है क्योंकि Child Safety के बारे में यहाँ पे बताया गया है जो जब 3 Year का एक जो Baby Dummy था रखा गया उसको बिठाया गया तो वहाँ पे Crash के दोरान जो गाड़ी के Interiors थे जो Dashboard थे वहाँ पे उसका Head Strike किया जिस वज़ा से यहाँ पे गाड़ी को 3 Star ranking मिली है नहीं तो यह Baby Safety के बारे में भी मेरे ख्याल से 5 Star नहीं तो 4 Star तो इसकी बनती ही थी तो यह कुछ छोटे छोटे clause कई बार रह जाते हैं लेकिन यहाँ पे हम यह नहीं कह सकते कि Baby Safety के बारे में के Regarding यह गाड़ी 3 Star है तो जादा बहतर नहीं है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है गाड़ी आप इसको 5 Star rating मानके ही चल सकते हैं काफी बहतर अच्छी खासी आपको यहाँ पे Safety मिल जाएगी तो मैं Congrats कहना चाहूंगा अपने उन दोस्तों को जिन्होंने Altros Book कर रखी है काफी बढ़िया और दमदार आपका decision बहुत ही अच्छा है अगर आप Altros को चूज करके बैठे हुए है तो My Dear Friends आज का यह छोटा सा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में Thank You Friends